आप सभी के दोस्तों हमारे स्टडी चैनल विक्ट्रीपुर में स्वागत है। आज हम सभी SSC GD के लिए कौन-कौन से बुक इम्पोर्टेंट है और कौन-कौन सा बुक अभी स्किप करने चाहिए उसके बारे में तर्क करेंगे। दोस्तों पहले हम सिलेबस को जान लेते हैं कि आखिर SSC GD 2021 में होने वाले एग्जाम में क्या-क्या सिलेबस रहेगा और क्या-क्या रूल रेगुलेशन रहेगा। तो दोस्तों पार्ट वन में हमारा जो है ये जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रहेगा, जो 25 नंबर का रहेगा और 25 मार्क्स का भी रहेगा। सेकेंड पार्ट जो हमारा है दोस्तों ये जनरल नॉलेज रहेगा और जनरल अवेयरनेस रहेगा। इसमें दोस्तों हमारा भी 25 क्वेश्चन होगा और 25 मार्क्स का भी होगा। पार्ट सी जो हमारा है दोस्तों एलिमेंट्री मैथमेटिक्स रहेगा, जो 25 क्वेश्चन रहेगा 25 मार्क्स का। पार्ट डी है दोस्तों, इसमें से चूज करना होगा आपको कि आप इंग्लिश लेंगे या हिंदी लेंगे। आप कोई इसमें से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश, लेकिन दोनों में से कोई एक करना होगा दोस्तों। इस, इस बार क्या किया है दोस्तों कि 2018 में निगेटिव मार्क नहीं था, लेकिन 2021 में जो अब एग्जाम होगा उसमें दोस्तों one by four negative mark भी इसमें लागू कर दिया है। तो आपको एक अच्छा रणनीति होना चाहिए इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, तभी आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। तो आइए कुछ इसके इम्पोर्टेंट बुक के बारे में हम जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सा बुक मुख्य भूमिका निभाएगा। तो पहले सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों मैथमेटिक्स के बारे में, क्योंकि मैथमेटिक्स और रीजनिंग ही हमारा इसका बोनस पॉइंट रहेगा। तो मैथमेटिक्स एक बुक आता है सुमित्रा प्रकाशन का, जो ट्रिकी मैथमेटिक्स है, जिसका राइटर है महेश मिश्रा। तो दोस्तों यदि आपका बेसिक ठीक नहीं है तो आप एक बार इस पूरा बुक को ख़त्म कर लीजिए, और पूरा बुक को ख़त्म करने के बाद में इसका एक अंक गणित का बुक आता है, आप इसको बना लीजिए। यदि आप ये दोनों बुक ख़त्म कर लेते हैं दोस्तों तो हमको नहीं लगता है कि आपको मैथ में कहीं दिक्कत रह जाएगा। अब रहा रीजनिंग के बाद, तो आइए दोस्तों सबसे पहले हमारा ये बेसिक रीजनिंग को ठीक करने के लिए ये परफेक्ट रीजनिंग का बुक आता है, जो हमारा दीपक कुमार इसके राइटर हैं। तो आप एक बार इसका पूरा चैप्टर वाइज बना लीजिए, और यदि ये पूरा चैप्टर वाइज ख़त्म हो, हो जाता है तो आप एक मॉडर्न क्वेश्चन को बुक ले लीजिए। तो मॉडर्न क्वेश्चन का बुक कौन सा होगा बता दे रहे हैं आपको। देखिए ये वाला बुक है, यूथ पब्लिक, यूथ पब्लिकेशन का है। इसमें जितना भी अभी एग्जाम में हुआ है फिलहाल में मॉडरेट क्वेश्चन है सब, एक बार इसको आप पूरा बना जाइए, तो फिर आपको कहीं पर रीजनिंग में डाउट नहीं रह जाएगा। अब रहा जीके की बात, तो जीके हम कहाँ से पढ़ें? तो दोस्तों जीके के लिए आपको बेस्ट बुक हम बोलेंगे कि आप यदि मार्केट में कोई SSC GD के लिए प्रीवियस का कोई बुक मिलता है तो उसको ले लीजिए, और साथ में एसपीडी को पढ़ते रहिए। एसपीडी से भी बहुत सारा क्वेश्चन इसमें देता है दोस्तों, कोई टफ क्वेश्चन नहीं देता है, नॉर्मली देता है, बस आपको उसको सही करना होता है। और इसके साथ साथ आप एक आता है एसपीडी का बुक करेंट अफेयर्स का, इसको भी पढ़ते रहिए, क्योंकि करेंट से भी क्वेश्चन बहुत सारा रहेगा एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, अब रहा कि ये तो सब तो बुक हो गया, लेकिन अब रहा हिंदी की बात, आखिर हम हिंदी कहाँ से पढ़ें? तो दोस्तों आप एक बार हिंदी को पढ़ने के लिए लूसेंट का बुक ले लीजिए और हिंदी का इसी से पूरा जितना चैप्टर दिया हुआ है एग्जाम के देख लीजिए कि एग्जाम में सिलेबस क्या है, इसमें जो भी सिलेबस है इसमें से वो चैप्टर पढ़ लीजिए। तो अब इससे हमको नहीं लगता कि इससे कोई बाहर क्वेश्चन जाएगा और इससे आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, हिंदी में सब पूरा क्वेश्चन लगा सकते हैं। अब रहा बात कि आखिर सब तो मैथ का बुक वगैरह हो गया, अब हम दोस्तों सेट लगाना मेन इम्पोर्टेंट है। तो इसमें आप क्या करना है कि पर डे आपको एक सेट लगाते चलना है। तो आप एक यूथ पब्लिकेशन का बुक आएगा जो 2018 में जितना भी एग्जाम हुआ था वो पूरा सेट को लगा लीजिए, यानी कि हमको बता देने एक रूटीन होना चाहिए आपको इसको पूरा को पढ़ने का। जैसे मैं आपको सुबह में क्या करना है कि एक पर डे एक सेट प्रैक्टिस करनी है। सेट प्रैक्टिस करने के बाद में उसको देख लेना है कि हमारा कहाँ वीक पॉइंट हो रहा है, उसके हिसाब से पूरा डे आपको उसी पे ख़त्म करना है, यानी कि उस पर स्पेंड करना, उसको पढ़ना है। ये पूरा ख़त्म करने के बाद में आपको फिर क्या करना है कि ये सब पूरा बुक ख़त्म हो जाएगा तो फिर कोई दूसरा सेट लेना है, यानी कि सेट आपको हमेशा चालू रखना है। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपका जो हिचकिचाहट है वो दूर होगा और प्लस पॉइंट आपका हैबिट बनेगा। और दोस्तों एक बात हम आपको बताएंगे कि कभी भी यदि सेट प्रैक्टिस करते हैं ऑफलाइन तो वहाँ पे आप एक घंटा तीस मिनट का समय मत लीजिए, आपको वहाँ पे एक घंटा पंद्रह ही लगाइए, है ना दोस्तों। एक घंटा पंद्रह लगाने से क्या होगा कि आपका स्पीड बढ़ेगा, ठीक। और यदि यहाँ पे स्पीड बढ़ गया तो वहाँ पर आप अच्छा से एग्ज़ाम दे सकेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा इम्पोर्टेंट बुक, यदि आप इसको फॉलो करते हैं तो हमको नहीं लगता कि आपको कहीं दिक्कत होगा। मैंने भी मिश्रा पब्लिकेशन का जो ये महेश मिश्रा पब्लिकेशन का जो बुक था सुमित्रा प्रकाशन का, यही बनाया था दोस्तों, और मैंने 2018 में अच्छा मार्क्स लाया था, यानी कि मैथ में हमारा 25 में 25 था दोस्तों। तो इसी तरह से आप भी कीजिए, मैं करता चाहता हूँ कि आपका भी सिलेक्शन हो और आप ठीक से पढ़ाई कीजिए। और यदि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू दोस्तों।